मेरी Scratch वीडियो ट्यूटोरियल सीरीज़ में कई सारे स्टूडेंट्स ने पूछा है कि क्या Scratch की ऐप मोबाइल फ़ोन पर चलती है। तो Scratch की ऐप अभी तक मोबाइल फ़ोन्स के लिए नहीं है, ये वीडियो बनाने वक्त नहीं है। कम से कम एक टैबलेट या फिर PC या क्रोमबुक या लैपटॉप चाहिए Scratch यूज़ करने के लिए। पर बिल्कुल Scratch पर ही बेस्ड एक और सॉफ्टवेयर है mBlock। इसमें एग्जैक्टली जो आपको कंट्रोल्स मिलते हैं Scratch के, वो कंट्रोल्स तो मिलते ही हैं, साथ ही इसमें जो एक्सटेंशन पैक है, एक्सटेंशन पैक में mBlock में एक ये नया एक्सटेंशन है ब्लॉक्स फॉर मोबाइल। तो जब हम इसे ऐड करते हैं तब हमारे को कई सारे कंट्रोल्स मिल जाते हैं जो कि मोबाइल फ़ोन के जेस्चर बेस्ड कंट्रोल्स हैं। जैसे हमारे पास ये कंट्रोल है कि व्हेन फिंगर स्लाइड्स अप, या व्हेन फ़ोन इज़ शेकन, या when phone is tilted up या डाउन या लेफ़्ट या राइट, या फिर जब when the finger is pressed और फिंगर इज़ रिलीज्ड। तो जो Scratch है, Scratch में हमारे पास इस किस्म के मोबाइल फ़ोन के इंटरफेस पर बेस्ड कंट्रोल्स हमारे पास नहीं है, हमारे पास कीबोर्ड कंट्रोल्स हैं। और इसीलिए Scratch जो है वो मोबाइल फ़ोन पर, अगर आप Scratch पे गेम्स बनाएंगे भी तो मोबाइल फ़ोन पर चलेंगे नहीं, क्योंकि आपके पास वो कंट्रोल्स नहीं होंगे। पर mBlock में ये एक्सटेंशन यूज़ कर कर जो हमारे को जेस्चर बेस्ड कंट्रोल्स या specific to mobile phone based controls हमारे को देता है, आप कई सारे इंटरेस्टिंग गेम्स बना सकते हैं। जैसे ये मेज़ का गेम है जिसमें हमने ये कंट्रोल्स यूज़ किए हैं। तो इसमें हम अपने फ़ोन को टिल्ट करके, tilt left right up and down करके हम स्प्राइट को कंट्रोल कर सकते हैं। और फिर बाकी तो आपकी इमेजिनेशन है कि आप एक जब इस तरीके से स्प्राइट को कंट्रोल कर रहे हैं तो आप क्या गेम बनाएंगे। यहाँ मैंने ये मेज़ का गेम बनाया है। हमारे को इस बॉल को नीचे तक लेके जाना है बिना ब्लैक लाइंस छुए। या ये एक और गेम है जिसमें हम फिर यही जेस्चर बेस्ड कंट्रोल्स यूज़ कर रहे हैं और फिंगर टैप जो है इसको, इससे हम स्प्राइट को कंट्रोल कर रहे हैं। जितनी बार हम टैप करते हैं ये बर्ड, ये जो बैट है ये फ्लाई करता है। तो mBlock एक बहुत अच्छा ऑल्टरनेट है Scratch सीखने का on a Android based mobile phone. तो इस वीडियो में हम mBlock यूज़ करते हुए मेज़ वाला जो गेम है वो बनाना सीखते हैं। तो mBlock में मैं ये कोडिंग क्लिक करके न्यू क्लिक कर रहा हूँ।
और फिर हमारे को बिल्कुल जैसा Scratch का इंटरफेस है उस किस्म का इंटरफेस मिलता है। पर ऑफ कोर्स mBlock जो ये कंपनी है ये इस किस्म के रोबोटिक डिवाइसेस बनाती है और ये जो इनका इंटरफेस है ये मेनली इन डिवाइसेस को कंट्रोल करने के लिए है, इंक्लूडिंग आर्डुइनो ऊनो को भी आप mBlock से प्रोग्राम कर सकते हो on a block based programming language. पर फ़िलहाल मैं केवल जो अगर मैं यहाँ ऑल में जाता हूँ तो आपको ये जो फेमिलियर आप Scratch में जिस किस्म के स्प्राइट्स आपको मिलते हैं ये सारे स्प्राइट्स आपको मिल जाते हैं और फिर आप उसी किस्म से इनकी प्रोग्रामिंग कर सकते हो जैसे आप Scratch में करते हो। तो यहाँ पर ये प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स हैं, मोशन के हैं, लुक्स के हैं, साउंड और इवेंट्स और कंट्रोल, और प्लस कुछ कुछ एक्सटेंशन पैक्स हैं जो हम अभी इंस्टॉल करके देखेंगे। तो हम जो ये एक डिफ़ॉल्ट ये जो पांडा की जो स्प्राइट है और इसकी दो कॉस्ट्यूम्स हैं, हम इसी को यूज़ करते हुए मेज़ का गेम बनाते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले मैं यहाँ एक्सटेंशंस में जाके, तो ये जो एक्सटेंशंस mBlock के हैं ये काफ़ी इंटरेस्टिंग हैं। ये जो कॉग्निटिव सर्विसेज हैं ये एआई बेस्ड प्रोग्रामिंग आपको अलाउ करती हैं, और ये पेन और म्यूज़िक ये तो जो आपको Scratch के एक्सटेंशंस हैं उस किस्म के हैं। हम इस वक्त इंटरेस्टेड हैं ये ब्लॉक्स फॉर मोबाइल के लिए, तो मैं इसको ऐड कर रहा हूँ। और अब हमारे पास ये जेस्चर बेस्ड कंट्रोल्स जो हैं हमें ये मिल गए हैं। तो हम चाहते क्या हैं कि ये जो हमारी पांडा की स्प्राइट है इसको हम फ़ोन के टिल्ट से कंट्रोल करें। तो हम यहाँ पर ये सबसे पहले एक ये programming block drag and drop कर रहे हैं कि when the phone is tilted left, तो हम कह रहे हैं कि when the phone is tilted left, तो हम क्या चाहते हैं जो हमारा पांडा है ये हमारा लेफ़्ट की तरफ मूव करे। तो लेफ़्ट की तरफ मूव कराने के हमारे पास बहुत तरीके हैं। हम मूव माइनस टेन स्टेप्स कह सकते हैं, पर मैं इस वक्त एक्स और वाई को यूज़ करूँगा। तो Scratch का जो स्टेज है, आपकी जो एक्स एक्सिस है वो ऐसे है और वाई एक्सिस जो है वो ऐसे है। तो हमको स्प्राइट को लेफ़्ट और राइट मूव करना है, यानी कि हमें एक्स और वाई की वैल्यूज़ जो है वो चेंज करनी है। तो मैं कह रहा हूँ कि when phone is tilted left तो change the value of x by minus one, ताकि वो लेफ़्ट की तरफ हमारी स्प्राइट मूव करे। और इसी को मैं डुप्लीकेट करके यहाँ कह रहा हूँ कि when the sprite is tilted right तो change the value of x by one. तो इसको मैं ओके करता हूँ और फिर हम ये ट्राई कर सकते हैं। तो मैं यहाँ ये बटन दबा रहा हूँ। अब अगर मैं अपना फ़ोन जो है ये राइट की तरफ टिल्ट कर रहा हूँ तो हमारी ये स्प्राइट राइट जा रही है, और लेफ़्ट की तरफ टिल्ट कर रहा हूँ तो ये हमारी स्प्राइट जो है ये लेफ़्ट और राइट हमारे को अब ये जेस्चर बेस्ड या अपने फ़ोन बेस्ड कंट्रोल जो है वो मिल गया है।
इसी तरीके से हम अप एंड डाउन का भी बना सकते हैं। तो मैं इन्हीं प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स को डुप्लीकेट कर रहा हूँ और अब मैं कह रहा हूँ कि when the phone is tilted up या डाउन, तो पहले हम अप कह रहे हैं, तो अप मतलब कि इस बार हमारे को y की वैल्यू जो है वो बदलनी है। तो मैं वापस मोशन में जाके यहाँ से ढूंढ रहा हूँ कि चेंज y, तो ये चेंज y का ब्लॉक है। तो टिल्टेड अप में हम चाहते हैं कि y की वैल्यू पॉजिटिवली बदले, तो मैं कह रहा हूँ change y by plus one, और फिर मैं इसी को डुप्लीकेट करके कह रहा हूँ कि change when the phone is tilted down, change y by minus one. अब इसको हम टेस्ट करके देख सकते हैं। तो अब ये अगर मैं जो अपनी फ़ोन को ऊपर कर रहा हूँ तो पैंडा ऊपर जा रहा है, नीचे कर रहा हूँ तो नीचे जा रहा है, और लेफ़्ट कर रहा हूँ और राइट कर रहा हूँ। तो अब हमारे को ये एक हमारी जो स्प्राइट है वो मिल गई है, जिसको हम अपने फ़ोन की ओरिएंटेशन को चेंज करते हुए कंट्रोल कर सकते हैं। तो अब क्या आप गेम बनाओगे ये बेसिक कॉन्सेप्ट यूज़ करके, ये आपकी इमेजिनेशन है। आप इस इससे कोई डॉजिंग गेम बना सकते हो, आप इससे कोई कार रेस टाइप का गेम बना सकते हो, जो कि ये कि you know remote की तरह आप अपनी कार को कंट्रोल कर पाओगे। फ़िलहाल हम जो है मेज़ का गेम बना रहे हैं। तो मेज़ गेम बनाने के लिए हम एक तो ये है कि बैकग्राउंड में मेज़ बनाएंगे, पर दूसरा कि ये जो पांडा का साइज़ है ये बहुत बड़ा है, तो मैं पांडा में वापस जाके पैरामीटर्स को क्लिक करके यहाँ साइज़ जो है इस साइज़ को मैं कर देता हूँ मे बी फोर्टी, फोर्टी परसेंट। तो ये अब हमारा पांडा छोटा हो गया है। और फिर मैं बैकग्राउंड में जाके यहाँ बैकग्राउंड को हम पेंट करेंगे कि जो हम बैकड्रॉप बनाना चाहते हैं। तो हम कोई इस वक्त एक सिंपल सा मेज़ आपको बना के दिखा देता हूँ। तो ये हमने लाइन को सिलेक्ट करके हम let's say simple कोई बना देते हैं कि फर्स्ट लाइन जो है हमारी इस तरीके से है। तो ये हमारा मेज़ है, मैं इसको यहाँ सेव कर रहा हूँ। और अब ये जो हमारा गेम है वो ऐसा होगा कि हम इस जो हमारा ये पैंडा है इसको हम लेके जाएंगे और इसको ब्लैक लाइन से अगर ये छू जाएगा तो कोलिजन होगा, और कोलिजन डिटेक्शन में हम जो भी लूजिंग कंडीशन डालना चाहते हैं वो डाल सकते हैं।
पैंडा की स्प्राइट को सिलेक्ट करके अब हम कोलिजन डिटेक्ट करना चाहते हैं। तो ये सब जो है ये मैं Scratch की जो मेरी वीडियो ट्यूटोरियल सीरीज़ है उसमें बहुत डिटेल में समझा चुका हूँ। यहाँ पर केवल दिखाने के लिए आ, मैं फटाफट बना रहा हूँ कि हम एक इवेंट स्प्राइट ला रहे हैं when green flag is clicked, और हम चाहते क्या है कि कोलिजन की जो हमारी कंडीशन है कि ये स्प्राइट जब भी वो ब्लैक लाइन को टच करे तब कुछ जो है वो लूजिंग कंडीशन हम वहाँ डिफाइन करेंगे। तो उसके लिए फिर मैं कंट्रोल में जाके कह रहा हूँ कि फॉरएवर चेक करना एक if then का कंडीशनल स्टेटमेंट लाके, और फिर मैं सेंसिंग के ब्लॉक्स में जाके कह रहा हूँ कि whenever this sprite forever keep checking if this sprite touches the colour black, क्योंकि हमने मेज़ को ब्लैक से ड्रॉ किया है, ब्लैक कलर की लाइंस बनाई हैं, तो वेन एवर दिस हैपन्स, तो अब हम जो भी कंडीशन सेट करना चाहते हैं, यहाँ पर मैं कहता हूँ कि अगर छुएगा तो वो वापस स्टार्टिंग पोजीशन पे जो हमारा पैंडा है वो स्टार्टिंग पोजीशन पे चला जाएगा। तो स्टार्टिंग पोजीशन में जाने के लिए मैं मोशन में जाके यहाँ कह रहा हूँ गो टू एक्स। तो अगर आपने मेरी Scratch की ट्यूटोरियल सीरीज़ देखी है तो आपने आपको पता है कि Scratch में जो हमारा स्टेज है वो एक्स एक्सिस में माइनस टू फोर्टी से ज़ीरो और प्लस टू फोर्टी तक जाता है, और वाई एक्सिस में वो प्लस वन एट्टी से माइनस वन एट्टी तक जाता है। तो मैं अप्रॉक्सीमेटली कह रहा हूँ कि एक्स में around let's say two hundred and ten पर चले जाना और वाई पर लेट्स से 165 पर चले जाना। हम इसको बाद में टेस्ट करके भी देख लेंगे। और मैं कह रहा हूँ कि सिमिलरली जब भी ग्रीन फ्लैग प्रेस हो तो सेम 210 और 165 इन एक्स एंड वाई कोऑर्डिनेट्स पे चले जाना। तो हम अपना गेम टेस्ट करके देख सकते हैं। तो अब अगर मैं ग्रीन फ्लैग दबाता हूँ, सॉरी, तो यहाँ पर हमारे को जो x है वो माइनस टू हंड्रेड एंड टेन है हमारा, माइनस टू वन ज़ीरो, और लाइकवाइज यहाँ पर भी माइनस टू वन ज़ीरो। और अब हम ये हमारी स्टार्टिंग पोजीशन है और अब हम ये इस तरीके से ये नीचे जा रहा है और ऑफ कोर्स ये अभी पूरा ही हम इसको नीचे ले जा सकते हैं, बट टेस्ट करने के लिए कि ब्लैक लाइन से कोलिजन पे क्या होगा। हाँ, जैसे ही मेरा पैंडा जो है वो ब्लैक लाइन टच करता है वो वापस स्टार्टिंग पोजीशन पे चला जाता है। तो ये इस तरीके से कंट्रोल करते हुए आपको नीचे लाना है। हम मेज़ को वापस रिक्रिएट कर सकते हैं, पर जैसे ही वो छुएगा ब्लैक लाइन को तो हमारी लूजिंग कंडीशन होगी। एंड लाइकवाइज आप एकदम आ, बॉटम राइट पर कोई और चीज़ रख सकते हैं, केक या व्हाटएवर, और हम कहेंगे कि जब ये स्प्राइट उस केक की स्प्राइट को छुएगा तब हम एक विनिंग कंडीशन बना देंगे। और ये जो मेज़ है ये ऑफ कोर्स इसकी लाइंस वगैरह आप वापस जाके इसको एडिट करके इसको ठीक कर सकते हो। तो यहाँ पर अगर आप वापस बैकग्राउंड में जाओगे तो आप बैकग्राउंड में स्प्राइट में ये जो आपकी आपने जो लाइंस बनाई थी हमने, इनको हम इनकी पोजीशन हम चेंज कर सकते हैं। तो ये एग्जैक्टली आप क्या बनाना चाहते हो ये आ, आप आराम से सोचकर इसमें इसको ज़्यादा कॉम्प्लेक्स बना सकते हो। अभी केवल आइडिया ये था कि आपको मैं ये mBlock की ये जो ऐप है ये मैं आपको एक क्विक इसका दिखाना चाहता था, क्योंकि बहुत सारे व्यूअर्स ने कहा था कि वो Scratch जो है अपने मोबाइल फ़ोन पर प्रोग्राम करना चाहते हैं। तो ये जो mBlock फ्री सॉफ्टवेयर है ये एक बहुत अच्छा ऑल्टरनेटिव है Scratch सीखने का on a Android based mobile phone.